हेलो व्यूअर्स, मैं डॉक्टर Anshu Saxena आज आपके लिए लेके आई हूँ एक नई एल्गी और वो है Cladophora. Cladophora क्लोरोफाइसी का मेंबर है जो कि दोनों फ्रेश और सलाइन वाटर्स के अंदर पाया जाता है। अगर हम Cladophora की सिस्टमेटिक पोजीशन देखें तो उसकी क्लास है Chlorophyceae, order Cladophorales, family Cladophoraceae and genus is Cladophora. 160 species इसकी पाई जाती हैं फ्रेश वाटर और सलाइन वाटर में और इसकी ग्रोथ के लिए फ्रेश वाटर के अंदर ऑप्टिमम टेम्परेचर जो चाहिए वो 15 से 25 डिग्री सेल्सियस तक का चाहिए। और नाइट्रेट्स जिस पानी के अंदर, जिन पॉन्ड्स में नाइट्रेट्स और फॉस्फेट्स ज़्यादा होते हैं उनके अंदर Cladophora की ग्रोथ ज़्यादा अच्छी होती है। So high concentration of nitrates and phosphates promote their growth. Then ये पाई कैसे जाती हैं कि इनके अंदर एक तो इरेक्ट वाला पोर्शन होता है और नीचे की तरफ कुछ राइजॉइड्स पाए जाते हैं। These rhizoids are branched and septate और इन ब्रांच या सेप्टेट रूट लाइक स्ट्रक्चर्स जिनको कि हम राइजॉइड्स कहते हैं उनसे वो स्टोन्स पर या चट्टानों के ऊपर वो चिपके हुए होते हैं। Cladophora ग्लोमेरेटा जो है वो स्ट्रीम्स में पाया जाता है, जलधाराओं के अंदर पाया जाता है। Cladophora crispata is epizoic. Epizoic का फोटोग्राफ हमने इस Cladophora की जो फर्स्ट स्लाइड है उसमें लगाया हुआ है। That is it is found on the shells of molluscs. जो मोलस्क होते हैं, स्नेल्स होते हैं, घोंघे होते हैं, उनकी जो ऊपर शेल होती है उसके ऊपर Cladophora चिपका हुआ पाया जाता है। As you can see in this diagram, this is a mollusc on which Cladophora is found. ये Cladophora लगा हुआ है ग्रीन कलर का स्ट्रक्चर। उसके अलावा कुछ स्पीसीज एपिफिटिक होती हैं। एपिफिटिक माने जो हायर एक्वेटिक प्लांट्स होते हैं, जल के अंदर जो भी पौधे लगे हुए होते हैं उनके ऊपर Cladophora लगा हुआ पाया जाता है। कुछ फ्री फ्लोटिंग स्पीशीज़ होती हैं जैसे Cladophora प्रोफंडा, Cladophora होलोसेटिका। ये क्या करते हैं, ये बॉल लाइक स्ट्रक्चर बना लेते हैं क्योंकि इनका जो फिलामेंट्स होते हैं वो सब आपस में जुड़ करके एक गेंद जैसी संरचना बना लेते हैं और वो कहलाती है Cladophora बॉल, जो कि किसी भी आधार के ऊपर चारों तरफ से लग जाते हैं और ऐसी फॉर्म्स को हम एगेग्रोफिलस फॉर्म्स कहते हैं। You can see the diagram of Aegagropilus forms. A diagram में बॉल दिखाई दे रही है। This is a substratum, आधार है जिसके ऊपर बहुत सारे फिलामेंट्स अरेंज्ड हैं। This is the structure of thallus. आप देख सकते हैं ब्रांच्ड है <coughs> और सेल्स अरेंज्ड होती हैं ब्रांचेस में। अब इसकी ब्रांचिंग कैसे होती है वो बड़ी कैरेक्टरिस्टिक फीचर होती है। ब्रांचिंग को अगर हम देखें तो ब्रांचिंग में एक कैरेक्टरिस्टिक मैनर होता है। ब्रांच हमेशा सेप्टम के, जहाँ पे दो सेल्स का सेप्टम है उस सेप्टम के नीचे से ब्रांचिंग शुरू होती है और लेटरल एक प्रोट्यूबरेंस निकल जाती है, एक उभार निकल जाता है और इस उभार के अंदर जो नीचे वाली सेल है उस सेल से जिसके अंदर ये उभार निकला है उससे कुछ कंटेंट पास होकर के इस प्रोट्यूबरेंस में आ जाता है और बाकी बाकी जो सेल है उस सेल से वो एक सेप्टम के फॉर्मेशन से कट जाती है। तो एक प्रोट्यूबरेंस छोटी सी बन गई और एक बाकी वो सेल्स हैं। अब इसके ओरिजिनल ओरिजिन का जो पॉइंट है वहाँ पर शुरू में ये 90 डिग्री के एंगल पर लगी हुई होती है, लेकिन इस प्रोट्यूबरेंस की जब ग्रोथ होती है तो वो मेन एक्सेस को लेटरल पोजीशन में या साइड में शिफ्ट कर देती है, जिसके कारण प्रोट्यूबरेंस और सेल के बीच का एंगल बढ़ जाता है, 90 डिग्री से ज़्यादा बढ़ जाता है और अराउंड 120 डिग्री का एंगल बन जाता है, जो कि हम आगे वाले डायग्राम में देखेंगे। So this process of pushing the parent axis by a new lateral branch is called as evection.
तो इसमें इवेक्शन का फिनोमिना पाया जाता है विच लीड्स टू डायकोटोमी। ऐसा लगता है कि द्विभाजी शाखन हो गया है उसमें, जबकि ये एक्चुअल में लेटरल ब्रांच निकली है, डायकोटोमी इसके अंदर नहीं है। मेन एक्सिस को जो नई ब्रांच निकली उसने मेन एक्सिस को या मेन, अ, अ, जो, अ, इसका जो थैलस है उस थैलस को साइड में शिफ्ट कर दिया। So this because, uh, as a result of this phenomena of evection, dichotomy and sometimes trichotomy, when more than one protuberance arise from the same point, एक ही जगह पर दो प्रोट्यूबरेंस बन गई तो वो प्रोट्यूबरेंस ऐसा लगता है कि मेन एक्सिस के साथ में इन्होंने ट्राइकोटॉमी बनाई है, त्रिभाजी शाखन कर दिया है। So you can see the formation of a cell in this diagram. This is a protuberance. ये एक प्रोट्यूबरेंस बनी, ये एक सेल है, ये दूसरी सेल है। जो नीचे वाली सेल है उसके साइड में 90 डिग्री का एंगल बनाते हुए ये एक प्रोट्यूबरेंस बनी, ठीक है। फिर जब ये प्रोट्यूबरेंस ऊपर की तरफ बढ़नी शुरू हुई लाइक this, तो ये जो 90 डिग्री का कोण था ये अब धीरे-धीरे बढ़ना शुरू हो गया। It is more than 90 degree. और फिर जैसे जैसे ये ऊपर की तरफ बढ़ी लाइक this, इसने जो मेन एक्सिस था, ये वाला जो मेन एक्सिस था जो सीधा जा रहा था, उसको टिल्ट कर दिया इस तरफ, और ये डायकोटोमस ब्रांचिंग जैसा दिखाई देने लगा। हालाँकि ये अराइज कहाँ से होती? लेटरल पोजीशन से अराइज होती। ये एंगल बढ़ता हुआ चला गया, आप देख रहे हैं ये एंगल पूरा बढ़ गया और डायकोटोमस ब्रांचिंग इसमें दिखाई दी। So this is the diagram of evection. अब अगर हम सेल का स्ट्रक्चर देखें तो इसकी जो सेल है सिलेंड्रिकल होती है, मल्टी न्यूक्लिएट होती है और इसकी लंबाई ज़्यादा होती है। It is 5 to 20 times longer than the breadth. इसकी जो सेल वॉल होती है वो 3 लेयर्ड होती है, ट्रिपल लेयर्ड होती है। पहली लेयर काइटिन की होती है, सबसे बाहर वाली, जो कि इसको Cladophora को एक रफ लुक देती है काइटिन की बनी हुई लेयर। बीच वाली लेयर पैक्टिन की बनी होती है और अंदर वाली लेयर सेलुलोज की बनी हुई होती है। अब इसमें एक बीच में एक बड़ी सारी वैक्यूल होती है और सेल वॉल और वैक्यूल के बीच में थिक साइटोप्लाज्म होता है। इसका जो क्लोरोप्लास्ट होता है वो रेटिकुलेट होता है, जालिकावत होता है और उसके अंदर बहुत सारे असमान रूप से बिखरे हुए पायरेनॉइड्स होते हैं। कई बार क्लोरोप्लास्ट डिस्कॉइड भी होता है। तो इस तरीके से ये इसका स्ट्रक्चर हो गया। और डिस्कॉइड जो क्लोरोप्लास्ट होता है उसके अंदर एक पायरेनॉइड होता है। This is the cellular structure, आप देख सकते हैं इसमें बहुत सारे पायरेनॉइड्स हैं। Reticulate, this is reticulate chloroplast, this is cytoplasm, nuclei, many nuclei, this is the cell wall. If you see the enlarged view of cell wall, you can find three layers. ये लेयर सबसे बाहर वाली लेयर काइटिन की बनी होती है, this is chitinous. The middle layer is pectic and the inner layer is the cellulosic layer. Now the reproduction. देखिए, Cladophora के अंदर तीन तरह का रिप्रोडक्शन होता है। एक तो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, दूसरा एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और तीसरा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन तीन तरह से होता है, एक तो बाय फ्रेगमेंटेशन, दूसरा बाय स्टोरेज सेल्स एंड तीसरा बाय स्टोलन। अब फ्रेगमेंटेशन के द्वारा कैसे होता है? सबसे ज़्यादा कॉमन मेथड होता है ये, और ये जनरली एगेग्रोपिलस जो स्पीसीज होती हैं, जो बॉल बनाती हैं, उनके अंदर सबसे ज़्यादा ये पाया जाता है।
इन स्पीसीज के जो फिलामेंट्स होते हैं वो छोटे-छोटे फ्रेगमेंट्स में, छोटे-छोटे टुकड़ों में टूट जाते हैं और हर फ्रेगमेंट एक नया थैलस बनाने की क्षमता रखता है। तो जब थैलस छोटे-छोटे टुकड़ों में टूट, टूट जाए, छोटे-छोटे फ्रेगमेंट्स में टूट जाए, तो वो प्रक्रिया कहलाती है fragmentation. Then second is by storage of cells. Storage of cells में सेल्स जो होती हैं पेरिनियल स्पीसीज ऑफ Cladophora के अंदर, जो दो Cladophora की स्पीशीज़ हैं, Cladophora ग्लोमेरेटा और ऑफियोफिला, ये दो जो स्पीशीज़ हैं इनके अंदर स्टोरेज सेल्स पाई जाती हैं और ये सेल्स फिलामेंट के अंदर राइजॉइडल सेल्स के डिवीजन के द्वारा बनती हैं। जो नीचे राइजॉइडल सेल्स होती हैं जो कि राइजॉइड्स बनाती हैं, उन सेल्स में विभाजन होता है और उन सेल्स के अंदर फूड स्टोर हो जाता है और वो स्टोरेज सेल्स बन जाती हैं। प्रतिकूल परिस्थितियों में पूरा का पूरा Cladophora समाप्त हो जाता है सिवाय इन स्टोरेज सेल्स के। तो the rhizoidal cells accumulate food material and store the food material or preserve the germplasm of Cladophora at the time of perennation, or at the time of perennation or for withstanding during the, uh, mm, passing over of the unfavorable conditions. Rest of the plant gets damaged except the storage cells, and at the onset of favorable conditions, these storage cells germinate, divide repeated, repeatedly and form a new thallus and rhizoidal cells on the lower side. So, by this way, the storage cells help in the, uh, reproduction and preserving the germplasm of Cladophora. Then the with the help of stolons. ये भी एग्रेग्रोफिलस स्पीशीज जो होती हैं Cladophora की, उनके अंदर स्टोलन लाइक राइजॉइडल ब्रांचेस पाई जाती हैं। What is stolon? Stolon actually underground stem होता है एक तरह का, जिससे एरियल ब्रांचेस निकलती हैं और नीचे की तरफ राइजॉइड्स होती हैं। तो ये जो stolon like during favourable period क्या होता है, इस तरीके की ब्रांचेस, जैसे यहाँ से एक Cladophora निकल रहा है और इधर से दूसरा Cladophora निकल रहा है, तो इनके बीच में कुछ ब्रांचेस बन जाती हैं which give rise to some erect branches and form the new thalli. So these stolon like structures help in the multiplication of Cladophora. Now let us move on to asexual mode of reproduction. Asexual mode of reproduction दो तरह के स्पोर्स द्वारा होता है, एक तो एकाइनीट्स के द्वारा और दूसरा जूस्पोर्स के द्वारा। एकाइनीट्स क्या होते हैं? These are non motile spores. When the spores are non motile and pear shaped spores, ये एकाइनीट्स हो गई जो कि नॉन मोटाइल हैं, और जूस्पोर्स जो हैं वो मोटाइल होते हैं। दोनों में अंतर ये होता है। And zoospores are motile. ये दोनों के अंदर डिफरेंस हो गया। अब फ्रेश वाटर स्पीशीज Cladophora की जो होती हैं उनकी कुछ सेल्स इरेक्ट फिलामेंट्स की टर्मिनल या सब टर्मिनल सेल्स आप देख सकते हैं। This is terminal और सब टर्मिनल सेल्स जो होती हैं वो क्या करती हैं, आ, उसके अंदर बहुत सारा फूड मटेरियल इकट्ठा हो जाता है और वो थिक वॉल्ड हो जाती हैं और वो पियर शेप्ड हो जाती हैं और वो एकाइनीट्स की तरह से फंक्शन करने लगती हैं। और ये एकाइनीट्स सेल डिवीजन करती हैं और फिलामेंट से अलग हुए बगैर इनके अंदर बहुत सारी सेल्स बन जाती हैं। तो ये एकाइनीट्स, जैसे दूसरे एल्गी के अंदर एकाइनीट्स डिवाइड नहीं करती हैं और बाहर निकल के फिर डिवाइड करती हैं, बट Cladophora की एकाइनीट्स जो होती हैं वो अंदर रहते हुए ही थे, जो थैलस है उससे जुड़े हुए ही सेल डिवीजन प्रारंभ कर देती हैं। उसके बाद दूसरा वे ऑफ रिप्रोडक्शन है by zoospores, which you can see in this diagram. Zoospores biflagellate भी हो सकते हैं, टेट्राफ्लैजिलेट भी हो सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं चार फ्लैजिली, या फिर वो बाइफ्लैजिलेट हो सकते हैं जो मैंने आपको बताया। अलग-अलग स्पीशीज़ में, जैसे क्रिस्पाटा के अंदर ये बाइफ्लैजिलेट होते हैं और पेरियोडाई में स्पीशीज़ के अंदर ये क्वाड्रीफ्लैजिलेट होते हैं। यूजुअली टर्मिनल या सब, सब टर्मिनल पोजीशन में होते हैं। जो डिप्लॉयड फिलामेंट होता है, डिप्लॉयड थैलस होता है। अब मैं कह रही हूँ आपको कि ये डिप्लॉयड होता है। ये जो मेन प्लांट बॉडी है, this is to N. तो इस टू एन प्ला-, प्लांट बॉडी, बॉडी के अंदर जूस्पोर्स बनते हैं और इसके जो, इसकी जो सेल जिसके अंदर जूस्पोर्स बनते हैं उसको हम जू स्पोरेंजियम कहते हैं। इस जू स्पोरेंजियम के जो न्यूक्लियाई हैं वो रिपीटेडली डिवाइड करते हैं और ये डिवीजन अधिकांशतः मियोटिक होता है। कैसा होता है? मियोटिक होता है। This is meiosis. यहाँ देखेंगे आप, ये मियोसिस है, ये डिप्लॉयड है। अर्धसूत्री विभाजन हुआ इस सेल के अंदर, उसके न्यूक्लियाई में, तो वो हैप्लॉइड स्पोर्स बनाएँगे और ये हैप्लॉइड स्पोर्स क्वाड्रीफ्लैजिलेट हो सकते हैं, ये हैप्लॉइड स्पोर्स बाईफ्लैजिलेट हो सकते हैं। ये एक पोर बनता है इस जूस्पोरेंजियम के टिप पर, इस पोर से ये बाहर निकल आते हैं और बाहर निकल आने के बाद ये किसी आधार पर चिपक जाते हैं, इनके फ्लैजिली गायब हो जाते हैं और ये किसी आधार पर चिपक जाते हैं और चिपक के फिर इनके अंदर सेल डिवीजन प्रारंभ हो जाता है और ये यंग फिलामेंट बना लेते हैं जो कि कैसा होता है, हैप्लॉइड होता है। अब एक बड़ी इंटरेस्टिंग सी चीज़ होती है जो हम थोड़ा सा ध्यान दें। Cladophora एक ऐसा एल्गा है जिसके अंदर आइसोमॉर्फिज्म पाया जाता है। आइसोमॉर्फिज्म का मतलब आइसो माने सिमिलर, मॉर्फिज्म माने they have the similar morphology. सरल शब्दों में हम कहें तो इसका जो गैमेटोफाइट है और इसका स्पोरोफाइट है, बीजाणुद्भिद और युग्मकोद्भिद दोनों एक से दिखाई देते हैं। तो इसका जो स्पोरोफाइट है वो कैसा होगा? टू एन होगा, उसका क्रोमोज उसमें जो क्रोमोसोम्स की संख्या दुगनी होगी, जबकि गैमेटोफाइट के अंदर क्रोमोसोम की संख्या आधी होगी, जो कि गैमेट्स, मेल और फीमेल गैमेट्स बनाते हैं। अब स्पीशीज कौन सी है पहली चीज़, और बनना क्या है? क्या उस स्पीशीज को गैमेटोफिटिक स्टेज में जाना है, यानी कि उस स्पोरोफाइट से अगर गैमेटोफाइट बनना है, गैमेटोफिटिक गैमेटोफाइट बनने की आवश्यकता कब होगी? जबकि वो एल्गा लैंगिक जनन वाली अवस्था में जाएगी, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की स्टेज में जाएगी। और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की स्टेज अधिकतर कोई भी पौधा, क्योंकि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की स्टेज लंबी होती है, इसलिए कोई भी एल्गा ये स्टेज या सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को तब अडॉप्ट करता है जबकि एक सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए कंडीशंस उसको फेवरेबल नहीं मिलती हैं, या हम कहें कि अनुकूल परिस्थितियाँ जब समाप्ति की ओर होती हैं तो एल्गी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जाती है। तो जब तक इस सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की स्टेज होती है तो स्पोरोफाइट में मियोसिस नहीं होगा और वो डायरेक्टली स्पोरोफाइट बनाने के लिए टू एन ही स्पोर्स बनाना शुरू करेगा। जो जू स्पोर्स बनेंगे वो टू एन ही होंगे और केंद्रक जो है उसके अंदर सूत्री विभाजन ही होगा। लेकिन जब उसको गैमेटोफाइट बनाना है तो स्पोरोफाइट की जो सेल जू स्पोरेंजियम की तरह से काम कर रही है, उसका जो केंद्रक है उसमें अर्धसूत्री विभाजन होगा, जिसके परिणाम स्वरूप क्रोमोसोम नंबर आधा हो जाएगा और प्रत्येक केंद्रक, जितने भी केंद्रक बने, हैप्लॉइड न्यूक्लियाई बने, उनके चारों तरफ जीव द्रव्य एकत्र हो जाएगा, उनमें फ्लैजिली बन जाएँगे और हैप्लॉइड जूस्पोर्स बना लेगा। So it depends upon the formation of गैमेटोफाइट और दी स्पोरोफाइट की मियोसिस होना है या माइटोसिस होना है। तो इस, ये इस सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की स्टेज हो गई जिसके अंदर क्या बने, जूस्पोर्स बने। जब एकाइनीड्स बने थे तो उनके अंदर फ्लैजिला नहीं थे। Now the next stage which is the sexual reproduction. Sexual reproduction जो है वो आइसोगैमस होता है, यानी कि गैमीट्स जो होते हैं वो एक से दिखाई देते हैं। अब कैसे होता है? अधिकतर Cladophora की स्पीशीज जो होती हैं वो डायोशियस या हेटेरोथैलिक होती हैं। गैमीट्स हमेशा किसमें बनते हैं? हैप्लॉइड फिलामेंट में बनते हैं। अब वो स्पीशीज जो है, मैं कह रही हूँ आपको कि हेटेरोथैलिक होती हैं, यानी कि मेल स्ट्रेन जो है वो अलग थैलस पे होगा और नेगेटिव जो होगा वो अलग गैमेटोफाइट फिटिक फिलामेंट पे होगा। इसमें से जैसे जूस्पोर्स बनते हैं वैसे ही गैमेटोफाइट के अंदर कौन सा डिवीजन होगा? माइटोटिक डिवीजन होगा। और माइटोटिक डिवीजन के परिणाम स्वरूप गैमीट्स बन जाएँगे। मेल गैमेटोफाइट से या पॉजिटिव स्ट्रेन के गैमेटोफाइट से पॉजिटिव स्ट्रेन के स्पोर्ट्स निकल, गैमीट्स निकलेंगे और नेगेटिव टाइप के गैमेटोफाइट से नेगेटिव तरह के स्ट्रेन्स निकलेंगे। अब ये देखने में तो एक से हैं, फ्यूज़ भी करेंगे। ये कहाँ से फ्यूज़ कर रहे हैं? They are fusing from the tip, tip से फ्यूज़ करते हैं और इनके फ्लैजिली बाद में यूनियन के बाद इनके जो फ्लैजिली हैं वो झड़ जाते हैं। पहले कैरियोगैमी होती है, उसके बाद में प्लाज्मोगैमी होती है। और जो जाइगोट बना, अब रेस्टिंग पीरियड की तो ज़रूरत है नहीं, क्योंकि उसको अल्टीमेटली क्या बनाना है, उसको स्पोरोफाइट बनाना है। तो ये क्या करता है, विदाउट अंडरगोइंग रेस्टिंग पीरियड। अधिकतर केसेस में क्या होता था कि अभी तक जो हम पढ़ रहे थे कि जाइगोट बनता है, उसके चारों तरफ एक मोटी सी सेल वॉल बन जाती है और वो जो प्रतिकूल परिस्थितियाँ हैं उनको वहन करने के बाद जब वापस नया रेनी सीज़न आता है तो वो स्पोरोफाइट वो नया प्लांट बना लेता है। लेकिन यहाँ क्या होता है, यहाँ जो जाइगोट बनता है वो जाइगोट डायरेक्टली जर्मिनेट करता है और वो डिप्लॉयड स्पोरोफाइट बना लेता है। और ये स्पीशीज़ जो है ना Cladophora की, ऐसा नहीं है कि एक साल में ही ख़त्म हो जाती, क्योंकि पानी के अंदर है तो ठीक है टेम्परेचर कम ज़्यादा हो सकता है, but water is always there. So ये कई सालों तक चलने वाली स्पीशीज़ इसके अंदर भी पाई जाते हैं। So this is about the sexual reproduction. If you see the structure of a spore, there is a beak at the tip. यहाँ बीक होती है, इस बीक वाले पोर्शन से ये आपस में फ्यूज़ करते हैं। एक केंद्रक होता है, बहुत सारे पायरेनॉइड्स होते हैं, रेटिकुलेट क्लोरोप्लास्ट होता है, आई स्पॉट्स होते हैं यहाँ पे। This is eye spot, you can see here, this is eye spot. So this is about the sexual reproduction and the structure of gamete. Now the alternation of generation. जो अलग-अलग जनरेशन्स होती है ना, स्पोरोफिटिक और गैमेटोफिटिक जनरेशन, वो कैसे एक के बाद एक आती हैं, वो सब इसके फ्लो चार्ट से आपको पता चलेगा। पहली चीज़ तो ये है कि हैप्लॉइड गैमेटोफिटिक फिलामेंट बनते हैं और डिप्लॉइड स्पोरोफिटिक फिलामेंट्स, दोनों तरह के फिलामेंट्स पाए जाते हैं। और दोनों स्पोरोफिटिक और गैमेटोफिटिक स्टेजेस जो होती हैं उनके अंदर ऑल्टरनेशन होता है, जो कि एक के बाद एक बनती रहती हैं और उनमें आइसोमॉर्फिज्म पाया जाता है, यानी कि हम बाहर से देखने पर हम ये पता नहीं लगा सकते कि ये गैमेटोफाइट है या स्पोरोफाइट है। अब Cladophora की कुछ स्पीशीज़ में आइसोमॉर्फिक लाइफ साइकिल पाई जाती है। Cladophora ग्लोमेरेटा के अंदर क्या होगा, गैमेटोफाइट है, this is to N, ठीक है। इसकी जो ऊपर वाली सेल है वो गैमेटेंजियम की तरह से काम करेगी, जो कि टू एन है। उसमें मियोसिस होगा, अर्धसूत्री विभाजन, मेल गैमीट्स और फीमेल गैमीट्स बने। मेल गैमीट्स और फीमेल गैमीट्स जो कि एन एन थे, उन्होंने सिनगैमी की, आपस में यूनियन की, टू एन जाइगोट बन गया, वो जर्मिनेट किया और उसने टू एन स्पीशीज़ बना ली। यानी कि इसके अंदर सिर्फ एक डिप्लॉइड स्टेज ही पाई गई और इसके अंदर गैमीट्स बने।
लेकिन क्लेडो Cladophora ग्लोमेरेटा के अंदर डाइमॉर्फिज्म भी पाया जाता है। ये two N stage, this is two N. Sporangium बनी जो कि टू एन है, उसमें मियोसिस हुआ, क्वाड क्वाड्रीफ्लैजिलेट जूस्पोर्स बने। ये क्वाड्रीफ्लैजिलेट जूस्पोर्स कैसे थे? क्योंकि अर्धसूत्री विभाजन हुआ है इसलिए ये कैसे होंगे? एन या एक्स होंगे। इनसे क्या होगा? क्योंकि ये एक्स हैं इसलिए इनमें फीमेल गैमेटोफाइट और मेल गैमेटोफाइट बने। This is the male gametophyte and this is the female gametophyte. और उस गैमेटोफाइट की जो ऊपर वाली सेल्स थी उन वो गैमेटेंजिया की तरह से काम किए। उन्होंने फीमेल वाले ने फीमेल गैमेट्स बना लिए, मेल वाले ने मेल गैमेट्स बना लिए और इन गैमेट्स के बीच में फर्टिलाइजेशन हुआ, जाइगोट बना और उसने डिप्लॉयड प्लांट बना लिया। So this is the sporophytic generation and this is the gametophytic generation. Sporophyte और गैमेटोफाइट देखने में एक से लगते हैं लेकिन वो लाइफ साइकिल में अलग-अलग समय पर बनते हैं। So this is the dimorphic या आइसोमॉर्फिक लाइफ साइकिल। तो इस तरीके से Cladophora में ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन होता है। तो Cladophora ग्लोमेरेटा में the haploid phase is represented by gametes only and the haploid gametophyte thalli like those in other species are absent. So this is all about Cladophora. Thank you.